मेरा नाम अदिति है। पेपर वन और पेपर टू कंप्यूटर साइंस के साथ में आप लोगों के लिए आती हूँ। आप सब लोगों के लिए JRFAdda एक प्लेटफॉर्म बनाने की कोशिश कर रहे हैं, जहां पर आप सभी लोगों को मेरा जो भी एक्सपीरियंस है, मैं जो पूरी टीम के साथ में आप लोगों को एक्सपीरियंस शेयर करना चाहती हूँ, एक ऐसा प्लेटफॉर्म बनाना चाहती हूँ जहां पर हम JRF की तैयारी तो करें करें, बट साथ ही साथ हम लोग जो लाइफ स्किल्स है उसके ऊपर काम करें, प्रॉब्लम सॉल्विंग डेवलप करें। पेपर में, कॉम्पिटेटिव एग्जाम में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है कि हम सभी लोग जो है वो एक ऐसा प्रेजेंस ऑफ माइंड क्रिएट कर सके जो एग्जाम में हमें पढ़ी हुई चीज़ों को अप्लाई करने में हेल्प करे। सब पढ़ने वाले का सिलेक्शन नहीं होता है, है ना, जो पढ़ा है उसे ढंग से अप्लाई करने का वाला करने वाले का सिलेक्शन होता है। तो वो चीज़ पर काम करने की कोशिश कर रही हूँ। लर्निंग सिस्टम हमेशा मैंने बोला है कि हमें वहाँ पर काम करना है, है ना। इसके साथ साथ अपना पेड प्लेटफॉर्म भी है, अगर आप लोगों की इच्छा है, मन है, तो आप हमारे साथ में ज्वाइन कर सकते हो। कंप्लीट पेपर वन और पेपर टू का बैच, कंप्यूटर साइंस का बैच मेरे साथ में ज्वाइन करना चाहते हो, मैं पढ़ाती हूँ कंप्यूटर साइंस और पेपर वन, वीडियो कोर्सेज मिलते हैं। इसके अलावा बाईस और तेईस की प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करती हूँ। पेपर वन की क्लास फाइव पी एम होती है और पेपर टू की क्लास एट पी एम चल रही है, है ना। इसके अलावा पेपर टू की क्लास जो है वो सुबह एट ए एम और नाइन ए एम भी होती है, तो टोटल ऐसे आपकी तीन हो जाती है। हैंडबुक मिलती है आपको, पेपर टू की हैंड रिटन नोट्स इसके अंदर है, पेपर वन के इसके अंदर नहीं है, क्योंकि पेपर वन अभी बनी नहीं है, है ना, जब बनेगी तो अलग से आएगी। टेस्ट सीरीज भी इसके अंदर मिलती है पेपर वन प्लस पेपर टू की, ठीक है ना। जो प्राइस है वो आप लोगों के सामने है, आप लोगों से पूछ के ही रखी थी ये प्राइस। इसके अलावा भी अगर आपका पेपर वन के अलावा और कोई भी सब्जेक्ट है, जैसे sociology, administration, home science, education, history, commerce, economics, तो भी आप लोग ज्वाइन कर सकते हो हमारे साथ में, ठीक है। ये सारे सब्जेक्ट्स अवेलेबल हैं। देखो, आप सभी लोगों को याद है ना कि ये जो referencing है ये किस कार्य के लिए काम आती है, किसके लिए काम आती है मैम? थीसिस राइटिंग के लिए, पेपर राइटिंग के लिए, कुल मिला के डॉक्यूमेंटेशन करने के लिए आपकी referencing काम आती है। जब आपने रिसर्च करी होगी तो रिसर्च के दौरान आपने बहुत ही ज्यादा लोगों को रेफर किया होगा, है ना। आप लोगों ने उनसे बात करी होगी, पुराना जो काम है उसको आपने पढ़ा होगा, ठीक है, उनसे आप लोगों ने बहुत सारी चीज़ें ली होगी, शिक्षा ली होगी, वो शिक्षा लेकर आप लोगों ने अपने थीसिस के अंदर, अपने डॉक्यूमेंटेशन में, आर्टिकल में, पेपर में कहीं ना कहीं यूज़ किया होगा। कुछ ऐसी चीज़ होगी जिसको आपने डायरेक्टली साइट किया होगा, किसी भी चीज़ को आपने साइट किया मतलब उसको विजिट किया होगा आपने, किसी किताब को, किसी पुरानी थीसिस को, किसी पेपर को, कोई भी पब्लिकेशन है जिसको आपने साइट किया होगा, उसको आप सीधा सीधा यहाँ पर क्या करते होंगे, कोट करते होंगे। कोट मतलब होता है ना डबल, इस तरीके से इन्वर्टेड कॉमर्स में कोई चीज लिखी होती है, कोट मतलब बिल्कुल एज it is किसी चीज को यूज करना। अब देखो सीन ऐसा है, जब आपने किसी चीज को ऐसा यूज किया है तो आपको जहां से ये चीज आपने ली है उसे क्या करना होता है, रेफर करना होता है, उनको आप लोगों को एक्नॉलेज करना होता है कि हमने यहां से डेटा लिया है, सही है ना। तो वो डेटा लेने के बाद में जो आप लोगों की referencing है उस referencing को हम दो जगह मेंशन कर सकते हैं।
एक हम लोग के पास में जो हमारी कंप्लीट थीसिस है, है ना, बड़ी सी हमारे पास में हमारी थीसिस होगी, इमेजिन करिएगा बड़ी सी हमारे पास में थीसिस है, या तो हम हर थीसिस के हर पेज पर क्या कर सकते हैं, referencing कर सकते हैं। अगर हर पेज पर मैंने क्या किया हुआ, एकदम बॉटम ऑफ द पेज पर मैंने क्या किया, referencing की हुई है, तो ये कहलाता है फुटनोट। और जो मेरी पूरी की पूरी थीसिस है उसका जो आखिरी का पेज है, उस आखिरी पेज पर अगर मैंने क्या किया हुआ है, referencing करी हुई है, इंपॉर्टेंट नोट्स लिखे हुए हैं, इसे हम क्या कहते हैं, इसे हम लोग कहते हैं एंड नोट। याद रखेंगे क्या कहते हैं, एंड नोट। सबसे पहले बात करती हूँ आईबीआईडी की। आईबीआईडी जो होता है इसका मतलब होता है आईबीडेम, ठीक है ना। इसकी सबसे पहली बात तो फुल फॉर्म क्या होती है, आईबीडेम, मतलब होता है इसका सेम प्लेस। अब देखो सीन ऐसा है कि ये आप लोगों का थीसिस है, थीसिस के अंदर आपने क्या किया है, कोई लाइन है जो आप लोगों ने फॉर एग्जाम्पल ऑथर थे और ऑथर जो थे उनकी जो किताब थी उसका नाम था एक्स वाई जेड और ऑथर का नाम था ए। अब आपने इन ऑथर की किताब में से जो है वो क्या किया है, ए भाई साहब की कोई लाइंस को यहाँ पर कोट किया है। कोट किया मतलब एज it is उठा के अपने अपने थीसिस के अंदर अपने डॉक्यूमेंट में यूज किया है, ठीक है ना। उसके बाद में इमेजिन करिएगा कि आपने जस्ट नीचे वाली लाइन पर दोबारा से क्या किया, दोबारा से इन्हीं के किताब से किसी लाइन को कोट किया है। तो जब आप लोगों ने इस पहले वाले को क्या किया होगा, पहले वाले को एक्नॉलेज किया या पहले वाले को referencing यहाँ पर आपने दी, अब इमीडिएटली नीचे भी आप सभी लोगों को ये एक्स वाई जेड जो किताब ए ने लिखी है इसी को आप क्या करना चाहते हैं, रेफर करना चाहते हैं इमीडिएटली नीचे वाले को ही। तो आपको ये पूरा का पूरा referencing का तामझाम दोबारा से लिखने की जरूरत नहीं है। आप सिर्फ और सिर्फ क्या लिख सकते हो, आई बी आई डी. आप सिर्फ इतना लिखोगे तो हम अपने आप आपका जो भी रीडर होगा वो ये समझ जाएगा कि यार इसने जो पहले रेफरेंस दिया है ना, इससे जस्ट जो पहले वाला रेफरेंस दिया है ये वही रेफरेंस को दोबारा से यूज कर रहा है, सीधा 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 सीधा। तो इमीडिएटली नेक्स्ट लाइन के अंदर अगर आपको प्रीवियस वाली लाइन के ही लोगों को, पेज को, ऑथर को रेफर करना है तो हम क्या कीवर्ड यूज करते हैं, हम लोग आईबीआईडी कीवर्ड यूज करते हैं। नेक्स्ट आईबीआईडीएम का छोटा फॉर्म होता है आईडी। देखो अभी हम लोग पढ़ रहे थे आईबीआईडी, अब मैं पढ़ा रही हूँ आपको आईडी। आईडी का मतलब आइडेंटिफिकेशन नहीं होता है। रिसर्च में कभी भी आपसे पूछा जाएगा आईडी तो आपको ये लिखना है कि इसकी फुल फॉर्म होती है आईडेम। क्या फुल फॉर्म होती है, आईडेम। अब देखो सीन ऐसा है कि अगर मुझे आईबीआईडी और आईडी में डिफरेंस पूछा जाए तो आप लोगों को ये बताना है कि अगर आपको सेम वही चीज है कि नेक्स्ट लाइन के अंदर ऊपर वाली लाइन वाले बंदे को ही रेफर करना है, बट आपका पेज नंबर चेंज हो गया है, आप पहले 22 नंबर के पेज को दो बार रेफर कर रहे थे और इमीडिएटली प्रीसीडिंग के साथ में ही कर रहे थे। यहाँ पर मान लीजिए कि जो बुक है वो सेम है, ऑथर सेम है, बट आपने क्या करा, पेज नंबर चेंज कर दिया। किसके अंदर, फुट नोट साइटेशन के अंदर पेज नंबर, कि एक बार तो आपने 22 वाले के लिए किया था, उसके नीचे वाले पे आपने 23 नंबर के पेज को रेफर किया है, बाकी सब कुछ सेम है। तो आप क्या यूज करोगे, आप यूज करोगे आईडी। नेक्स्ट आप लोगों को पता ही है, आपका बहुत ही फेमस, बहुत ही प्रिय ईटीईएल। ईटीईएल बहुत ही सिंपल है मैम, ईटीसी को याद करो, ईटीसी को याद करो। इमेजिन करिएगी कि आपने जब भी मैम क्या किया है, referencing के दौरान आपने एक नहीं एक से ज्यादा बंदे हैं, ठीक है ना, एक से ज्यादा बंदे हैं जिनको आप रेफर करने की कोशिश कर रहे हैं, एक से ज्यादा बंदे हैं जिनको आप रेफर करने की कोशिश कर रहे हैं, तो आपको ऐसा करने की जरूरत नहीं कि सबके नाम लिखने पड़ेंगे, आपको कतई ये करने की जरूरत नहीं कि सबके नाम लिखो, ऐसा नहीं करना है। आप क्या कर सकते हैं, आप डायरेक्टली ईटीएल लिख सकते हैं। ओपीसीआईटी, ओपीसीआईटी जो है देखो उसके दो फुल फॉर्म्स होते हैं, एक उसको बोलते हैं ऑपस साइटेटम, ऑपस साइटेटम, और एक जो होता है ओपियर साइटेटो भी बोलते हैं इसको। मैंने अभी आप लोगों को क्या बताया कि आप लोगों को इमीडिएटली जो नेक्स्ट वाली लाइन में था उसमें ऊपर वाली लाइन वाले ऑथर्स को ही रेफर करना है। अब आपको करना क्या था, आपको करना ये था मैम कि आपको सेम ही ऑथर को रेफर करना था, बट इमीडिएटली नेक्स्ट वाली में नहीं, दो चार लाइन नीचे छोड़ के वाली में करना था। तब आप क्या यूज करोगे, ओपीसीआईटी यूज करोगे। तो आप ओपीसीआईटी को कब यूज करते हैं, जब आपने ऑलरेडी किसी ऑथर को मेंशन किया हुआ है, है ना, किसी एक डॉक्यूमेंट को आपने ऑलरेडी मेंशन किया है, अब आपको उनको दोबारा से मेंशन करना है, बट इमीडिएटली नेक्स्ट वाले में नहीं करना है, दो चार लाइन छोड़ के, है ना, तीन चार पेजेस या तीन चार लाइनें छोड़ के आप लोगों को उनको दोबारा से मेंशन करना है, ठीक है। कि आप ओपीसीआईटी को कहां कहां पर यूज कर सकते हो। देखो ध्यान से, you cited the document in the immediately preceding reference. क्या आप इमीडिएटली प्रीसीडिंग के अंदर ये यूज करते हो ओपीसीआईटी? नहीं मैम, आप किसका इस्तेमाल करोगे, आईबीआईडी का यूज करोगे। अगर मैं आपसे एग्जाम के अंदर पूछूं कि you cited the document in the immediately preceding reference but this has several pages, yes you can use OPCIT. ये चीज याद रखेगा क्योंकि आईबीआईडी सेम पेजेस के लिए होता है, आईडी डिफरेंट पेज के लिए होता है, बट अगर डिफरेंट के साथ में नंबर ऑफ पेजेस भी ज्यादा है, दो तीन पेजेस हैं, पेजेस की एक रेंज है, तो भी आप लोग किसको यूज कर सकते हो, ऑल्टरनेटिवली ओपीसीआईटी को यूज कर सकते हो। वेरी इंपॉर्टेंट, स्टार मार्क करके चलिएगा। एमएसओ के अंदर इस तरीके के सवाल आप लोगों के बन सकते हैं, मैं पहले ही बता दे रही हूँ, एफआईक्यू लिख लीजिएगा इस चीज को। आगे देखो, you have already quoted this document but not immediately before, तो बिल, बिल्कुल है, ये तो आइडियलिस्टिक केस है, है ना, ये तो बिल्कुल आइडियलिस्टिक केस है आप लोगों के एग्जाम के लिए कि ऐसा होता है। अब आगे आप लोगों का एलओसी सीआईटी, एलओसी सीआईटी याद रखेंगे, ये एलओसी लोकेशन वाला है, इसकी फुल फॉर्म होती है लोको साइटेटो। देखो एलओसी सीआईटी का मतलब ये है कि आप लोगों को दो तीन दिन या दो तीन दिन नहीं, दो तीन लाइनें छोड़कर आपको सेम ही बुक या सेम ही ऑथर के उस पर्टिकुलर सेम पेज को यूज करना है, तब आप LOCIT use करते हो। OPCIT आप यूज करते हो कि जब आप लोगों को सेम ऑथर का डिफरेंट पेज है जो आपको इमीडिएटली नेक्स्ट में नहीं यूज करना है तो आप लोग यूज करते हैं ये। फिर एक और आता है, देखो ये भी एक नया आप लोगों के लिए वर्ड है, इसका मतलब होता है पैसिम, ठीक है ना, वर्ड होता है इसका पैस। कोई भी एक वर्ड है जिसको एज अ सिनोनिम यूज करना है, कोई भी पर्टिकुलर वर्ड है, पर्टिकुलर फेज है जिसको आप यहाँ पर ही नहीं डिफरेंट डिफरेंट प्लेसेस के लिए क्या करना चाहते हैं, रेफर करना चाहते हैं, तब आप क्या यूज करते हैं, वर्ड यूज करते हैं पैसिम, ठीक है ना। अगर मुझे सिमिलर वर्ड को अलग अलग जगहों पर यूज करना है, वर्ड या फ्रेज की बात की जा रही है, जैसे फॉर एग्जाम्पल आपने देखो लिखा था invasion turn Rome upside down, और उसके बाद में आपने हैरिंगटन 2000 और फिर पैसियम वर्ड लिखा है। अब ये जो पैसियम है इसका मतलब ये है कि जो भी रेलेवेंट वर्ड होगा या रेलेवेंट फेज होगा या सिमिलर मीनिंग वाला वर्ड होगा, यहाँ पर फेज हो, फ्रेज होगा, इसके जैसा हैरिंगटन की किताब में वो सारी की सारी चीजें जो है वो इससे रिलेटेड हो गई है। नेक्स्ट आप लोगों का है सीएफ। सीएफ की फुल फॉर्म होती है आपका कॉन्फेरिटम। ये जो कॉन्फेरिटम है उसको याद रखेंगे, कंपैरिजन के लिए यूज किया जाता है। मान लीजिए कि मैंने कोई एक फेज फ्रेज लिखा है, कोई एक स्टेटमेंट मैंने कोट किया हुआ है, अब मैं उस स्टेटमेंट को सपोर्ट करना चाह रही हूँ referencing का इस्तेमाल करके, तो आप ये सीएफ वर्ड यूज करके कंपैरिजन के अंदर किसी और को रेफर कर सकते हो कि देखो उसने जो बोला था उसके कंपैरिजन में हम ये बोल रहे हैं या हम उसको रेफर करना जा रहे हैं।